हेलो दोस्तों, Laptop Master में आपका स्वागत है, मैं आपका दोस्त निशान ताज फिर आपके सामने एक नए वीडियो एक नए लाप्टाप के साथ, आज हम लेकर आए हैं लिनोगो का न्यूली लॉंच्ट आइडिया पैड फ्लैक्स 5 राइजन 7 7000 सिरीज के साथ, 7000 सिरीज है तो सोचिए कि लाप्टाप भी बड़ा जबर्दस होगा, 16 GB RAM दी है, 512 GB SSD दी है लिनोगो ने अपने इस लाप्टाप में, वो 14 इंची की टच स्क्रीन है, तो दोस्तों आज हम इसको अन्बॉक्स करने जा रहे हैं, जी हाँ, कहीं मैं जहिएगा वीडियो के अंतक बने रह हो रहे है, उस डीलर के सुरू हमें ये लाप्टाप प्रवाइट कराया गया है, जब भी आप लाप्टाप ले लिनोगो का अगर डेली में हैं, तो उससे एक बार प्राइस जरूर करिएगा, काफी बेटर प्राइस आपको लिनोगो लाप्टाप के यहां पर मिल जाएंग हम हर लाप्टाप का बैक पैनल ओपन करके आपको जरूर दिखाते हैं, जिससे आपकी सारी की सारी क्वेरी दूर हो जाएं, तो चली दोस्तों आगे बढ़ते हैं, करते हैं लाप्टाप को अन्बाक्स, तो दोस्तों लाप्टाप हमारा ओपन हो गया है, इसमें हमेशा जै यह adapter भी light weight ही रहे यह इसके साथ pen मिलता है ink pen नी ball pen नी stylus है इसकी screen पर working करने के लिए क्योंकि touch screen laptop यह है जो आज हम open करने जा रहे हैं कि अगर color की बात करूंगा तो color जो है इस laptop का अगर हम color की बात करेंगे तो Arctic gray color के साथ लिनोव ने laptop को launch किया है polycarbonate material से बना हुआ है metal body नहीं है ना top पे है ना bottom पे है अगर हम बात करेंगे तो back side की भी ventilation आपको दे रखे है windows का logo है rubber grip है अगर हम sides भी बात करेंगे तो sleek body है देखे इसमें एक i3 भी launch किया है लिनोव ने और इसके अंदर आपका यह ryzen 7 model है दोनों की look बिल्कुल सेम है difference जो है i3 के अंदर जो top है वो metal body में aluminium में है इसके अंदर polycarbonate के अंदर पना हुआ है built quality इसकी भी काफी better है जिस हिसाब से pricing लिनोव ने रखी है built quality काफी अच्छी दी है तो दोस्तों देखते हैं एक हाथ से open होता है या नहीं एक हाथ से open नहीं हो रहा उठ जायता है इसके अंदर से manual लिख ला है तो दोस्तों देखते हैं laptop के ports उसके बात देखेंगे configuration क्या लिनोव ने दी है इसमें laptop के left side में दिखेंगे तो आपको तीन ports और एक power button दिखाई देगा यहाँ पर इस laptop के अंदर side में power button दे रखा है power on करने के लिए power button के साथ में आपको मिलता है card reader उसके साथ में दो port दिखते हैं दो नहीं आपके USB 3.2 Gen 1 है लेकिन एक जो port है जो आपको एक port दिखाई देगा right side का वो always on USB है जिसमें हमेशा power रहती है अगर आप charging करना चाहें तो इस port से charging कर सकते हैं laptop बंद होने के बाद भी laptop के right side में अगर आप देखेंगे तो जो सबसे पहला port दिखाई देगा वो charging का है laptop को charge करने के लिए उसके बाद आपको दिखाई देता है HDMI port जी हाँ HDMI port है 1.4 भी आपके projector या LED TV connect करने के लिए फिर आपको दिखाई देगा एक type C 3.2 Gen 2 आपको दिखाई देता है power delivery 3.0 और display port 1 3.4 के साथ और साथ में आपको एक दिखाई देगा 3.5 mm का combo jack headphone और microphone connect करने के लिए दोस्तों laptop की configuration देखते हैं सबसे बात पहले बात करेंगे processor की तो AMD Ryzen 7 7 7 7 3 0 U processor आपको इसमें मिलता है Radeon Graphics के साथ base speed 2 GHz है और turbo boost technology के साथ आपको ये processor मिलता है 4.5 GHz और core आपको मिलते हैं इसमें 8 तो दोस्तों यहां बहुत confusion create होती है काफी viewers की demand रहते हैं कि sir आपने ये बताया AMD Ryzen better है लेकिन इसमें 6 core है 6 core है या 4 है 8 है लेकिन हमने i3 या i5 पिलिया उसके अंदर 10 core थे मैं अपनी हर वीडियो में ये clear करने की कोशिश करता हूँ जैसे आपको इसमें 8 core मिल रहे हैं तो वो 8 के 8 performance core है efficient core इसमें नहीं है जैसे अगर ये ही उसमें आपको Intel में मिलता तो आपको उसमें 6 core efficient core मिलते हैं और 2 core performance score मिलते हैं मतलब जो maximum जो frequency है वो 4.5 GHz की वो सिर्व 2 core क के लिए है तो ये हमेशा ध्यान में रखिए यहां आपको 8 के 8 core performance score मिल रहे हैं और logical processor भी 16 है और L3 cache आपको इसमें 16 MB और अगर हम nanometer की बात करें तो 7 nanometer का processor आपको इसमें मिलता है देखिए Intel में ये मिलता दूँ 10 nanometer का processor आता है इसमें 7 nanometer जतने nanometer कम होते चले जाते हैं उत RAM है LPDDR4 आपको RAM इसमें मिलेगी जिसकी maximum speed 4266 MHz की है slot 2 है 2 दोनों के दोनों used है slot नहीं है इसमें भी आपकी जो RAM लगी भी है वो soldered RAM है आप upgrade नहीं कर सकते जब laptop फोलेंगे तो आपको दिखाएंगे disk की बात करेंगे तो 512 GB की इसमें आपको SSD मिलती है gen 4 की जिसकी capacity आपको 477 GB की मिलती है graphics की बात करेंगे AMD Radeon Graphics है dedicated graphics आपको 512 MB मिल रहा है इसमें shared आपको 7.7 GB है total आपको 8.2 GB है तो देखे मैं आपको बदा दूँ dedicated GPU memory आपको इसमें दिखाई देती है 512 MB की है यह याद देगेगा यह processor के अंदर होती है graphics memory dedicated graphics की कोई chip लगी नहीं होती है AMD अपने हर laptop के साथ dedicated graphics memory जरूर देता है जिससे आपकी performance और better हो जाए अभी configuration की जो voice आप सुन रहे थे वो हमने इसी laptop के mic से record करी थी laptop के mic को test करने के लिए डिस्प्ले की बात करेंगे तो Lenovo ने इसमें 14 इंची का WUXGA डिस्प्ले दिया है जिसका resolution 1920 by 1200 IPS डिस्प्ले है 300 nits के साथ ग्लो सी डिस्प्ले आता है touch screen में 45% NTSC, TUV, low blue light glass के साथ और touch screen के साथ आपको इसका display मिलता है camera इसमें आपको full HD 1080p मिलता है with privacy shutter के साथ और साथ में आपको dual array microphone भी मिलते हैं तो चली दोस्तों समय होगे है laptop का back panel open करने का, करते हैं back panel open यहां आपको प्रोसर से लगा हुआ है जो heat sink के थुरू connected है fan के साथ और यहां आपको दिखाई दे रही है SSD जो covered है metal body के साथ इसके metal के नीचे इसमें SSD लगी है 512 GB की और इसी के साथ में जो आपको cover दिखाई दे रही है sold RAM है तो chip इसके नीचे लगी है जो आपको दिखाई नहीं दे रही है और अगर आप देखेंगे SSD के साथ में आपको दिखाई दे रहा है Bluetooth और Wi-Fi, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.1 आपको इसमें मिलता है देखेंगे main portion तो आपको इसमें battery का ही दिखाई दे रहा है 52.5 फर cover के साथ आपको इसकी battery मिलती है अगर आप speakers की बात करेंगे तो 22 watt के दो speaker इसमें लगे हुए हैं जो sides में आपको दिखाई दे रहे हैं दोस्तों आज हमने अन्बॉक्स किया Lenovo IdeaPad Flex 5 Ryzen 7 16GB RAM और 512GB SSD के साथ देखें अगर हम इसकी usage की बात करें हम पहले review की बात करते हैं तो देखें जिस price में Lenovo ने launch किया है उस price range के अंदर आपको इस configuration के अंदर market के अंदर laptop बिल्कुल भी नहीं मिलेगा price अभी थोड़ी दिर में discuss करते हैं अगर मैं इसकी build quality की बात करूँ तो build quality काफी better है हाँ metal body में नहीं है polycarbonate में है लेकिन उसकी भी जो मैं designing कहूँगा या उसकी build quality कहूँगा वो काफी better Lenovo ने देने की कोश करी है और dvb है अगर performance की बात करें देखिए Ryzen 7 processor है तो अगर आप working की बात करें तो आप इसमें gaming भी कर सकते हैं आप इसमें web designing भी काम कर सकते हैं आप इसमें coding भी कर सकते हैं आप इसमें programming भी कर सकते हैं लेकिन हाँ 4K editing आप इसमें नहीं कर पाएंगे, क्योंकि इसमें जो graphics memory वो सिर्फ 512 है, जो प्रोसेसर में होती है, dedicated chip इसके अंदर नहीं लगी भी, और अगर आप बात करेंगे, gaming की, जो काफी heavy gaming होती है, hardcore gaming होती है, वो भी आप इसके अंदर नहीं कर पाएंगे, बहुत gaming आप इसके नहीं, आपने इसकी screen में देगा था, 45% NTSC, अगर color की आपको 100% color के लिए टीजोत होगी, तो वो आप इसमें नहीं कर पाएंगे, अब आप क्या क्या कर पाएंगे, देखे, आप web designing कर सकते हैं इसमें, आप programming कर सकते हैं, आप coding कर सकते हैं, आप net surfing कर सकते हैं, touch screen, आप इसम आपने office पे work करना है, वोड एक्सल पावर पाइंडम जिससे कहते हैं, आप वो सब कर सकते हैं, आप accounting भी कर सकते हैं, आप किसी भी ERP पे आप काम करना जाएंगे, तो वो आप इस पे कर सकते हैं, बस यह दिखाना कियेगा, 14 इंची का laptop है, तो इसके अंदर numeric keypad आपको नह सकते हैं, तो इसके usage काफी है, performance भी better है, और साथ में आपको यह pen मिलता है, यह stylus pen है, जो इसकी touch screen पे work करता है, देखे, सबसे excitement part इस laptop के अंदर है, pricing की, pricing, Lenovo ने इसको 70,000 के अप्रॉक्स में लांच किया है, market में यह easily आपको मिल जागा 70,000 के आस-पास, देखे, इस price range में आपको यह laptop इस configuration में नहीं मिलेगा, किसी भी competition brand में मैंने नहीं देखा, अभी इस price band पे किसी ने launch किया हो, वो भी 16GB रहा है, वो 512GB SSD के साथ, Lenovo इसके रहाद one year की on-site warranty देता है, अगर आप extend कराना चाहिए, तो extend करा सकते है, festival offers आपको मिलता ही रहता है, time to time Lenovo offer launch करता ही रह तो Lenovo इसका भी आपको option देता है, अब accidental damage protection भी आप करा सकते है, बहुत ही nominal prices में आपको Lenovo exclusive store पे accidental damage production की warranty भी 3 साल की मिल जाएगी, मैं हमेशा यह सेरेश्च करता हूँ, जब भी आप touch laptop लें तो उसके साथ तो खास दोर से accidental damage production जरूर लें, और कभी भी third party की warranty कभी मत हमेशा यह याद दखिएगा, market में और भी लोग हैं जो multi band बेचते हैं, वो third party की warranty बेचने कोईश करते हैं, लेकिन आप वो बिल्कुल भी मत लीजएगा, हमेशा Lenovo से ही लीजएगा, और अगर आप दिल्ली में हैं, तो दिल्ली के हमने कुछ Lenovo exclusive store की 4 numbers description box में आपको दे और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दिएगा, और बेल आइकन जरूर पैस करेगा, आगे जो पी हम वीडियो अप्लोड करेंगे, उसका notification आपको मिलता रहेगा, दोस्तों वीडियो के अंतक हमारे साथ बने रहने